सेहत कार्यक्रम में श्रोताओं आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम मना रहे हैं वर्ल्ड सीओपीडी दिवस। सीओपीडी यानी क्रोनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिजीज़। इस रोग के विषय में जानकारी देने के लिए हमारे बीच हैं डॉक्टर वैभव चाचरा, जो कि वरिष्ठ श्वास रोग विशेषज्ञ हैं। और आज हम जानेंगे सीओपीडी के जो खास लक्षण हैं, इसके इलाज के बारे में और बचाव कैसे किया जा सकता है इस बारे में। डॉक्टर वैभव चाचरा, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद भारती जी।
डॉक्टर चाचरा, सबसे पहले तो ये बताएँ कि आज ये दिवस मनाने के पीछे क्या उद्देश्य है, कोई खास उद्देश्य?
ये दिवस पिछले 20 सालों से या बल्कि ज़्यादा समय से मनाया जा रहा है, जो कि हर वर्ष तीसरे बुधवार नवंबर को मनाया जाता है, ताकि एक जागरूकता आम नागरिकों के प्रति और आपके द्वारा दी जा सके। खासकर जिस प्रकार से धुआं, धूल मिट्टी बढ़ रहा है, पोल्यूशन बढ़ रहा है, हमारे युवा पीढ़ी ई सिगरेट्स का चलन ज़्यादा चल रहा है, सिगरेट है, तो श्वास की नली में सूजन आ जाती है, तकलीफ बढ़ती है और आगे जाते जाते कैंसर का रूप भी धारण कर लेती है। तो कई अन्य कारण हैं, जिस प्रकार से ग्लोबलाइजेशन, इंडस्ट्रियलाइजेशन हुआ, उस कारण से तकलीफ ये बढ़ती जाती है। और जैसा कि हम आजकल भी अखबारों में पढ़ रहे हैं कि दिल्ली एक गैस का चैम्बर बन गया है, तो एक जागरूकता प्रदान करना बहुत ही आवश्यक है। इसीलिए ये विश्व भर में दिवस मनाया जाता है, वर्ल्ड सीओपीडी डे। तो हर साल एक थीम होती है।
जी।
तो इस वर्ष जो थीम है वो breathing is life, act earlier, यानी कि सांस ही जीवन है, तुरंत हस्तक्षेप करें।
तो हस्तक्षेप होगा निश्चित तौर पर। इस कार्यक्रम के माध्यम से भी हमारा ये प्रयास है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये बात पहुँचे। ये मूलतः एक फेफड़ों का रोग है और जैसे कि हम सभी जानते हैं कि सांस है तो आस है। जीवन के लिए बहुत ज़रूरी है सांस लेना और ऑक्सीजन की भरपूर मात्रा मिले, ये बहुत ज़रूरी है। तो सबसे पहले तो ये बताएँ कि इसको क्रोनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिजीज़ क्यों कहा जाता है?
जैसा कि शब्द है वैसी ही ये बीमारी है। क्रॉनिक हमारी मेडिकल भाषा का मतलब है कोई भी तकलीफ जो आठ हफ्ते से ज़्यादा हो उसको क्रॉनिक का लेबल दिया जाता है। ऑब्स्ट्रक्टिव यानी कि रुकावट आ जाना, तो सांस की मुख्य नली में सूजन आने की वजह से रुकावट आ जाती है। तो ऑब्स्ट्रक्टिव और पल्मोनरी यानी कि फेफड़ों की बीमारी है। ये खाली फेफड़े ही नहीं, पूरे शरीर को उसी तरीके से ग्रसित करती है, दिक्कत बढ़ती जाती है। जैसा कि मैंने अभी बताया कि खासकर कॉमनली देखा यह गया है कि स्मोकिंग से या सिगरेट से या किसी भी प्रकार के तंबाकू के सेवन से तो धीरे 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 ये बीमारी अपना रूप धारण कर लेती है और आने वाले समय में इतनी विकराल रूप ले लेती है कि मरीज कभी-कभी तो ऑक्सीजन पे भी निर्भर हो जाते हैं या कैंसर में परिवर्तित हो जाता है।
यदि फेफड़ों में हवा का प्रवाह रुकेगा, वो चाहे कोई भी कारण हो, तो परेशानी तो होनी ही है। हम जानना चाहेंगे कि क्या सिगरेट पीने वाले या तंबाकू का सेवन करने वाले लोगों में ही ये देखा जाता है ये, या किसी भी व्यक्ति को ये बीमारी हो सकती है?
आपने बिल्कुल सही कहा, कुछ कुछ हमारे जेनेटिक्स में भी है, परंतु ऐसे मरीज जो हैं हमारे पास शुरुआती उम्र में, यानी कि 10 से 15 वर्ष की आयु में या 5 से 7 साल की आयु में फेफड़ों में हवा भर जाने की तकलीफ से आते हैं, यानी कि ये पेशेंट अल्फा वन एंटीट्रिप्सिन करके एक एंजाइम होता है, उसकी डेफिशिएंसी की वजह से होते हैं। परंतु इंडियन पॉपुलेशन काफ़ी कम है। पर जैसा आपने बताया स्मोकिंग से या तंबाकू से, स्मोकिंग ही नहीं, यहाँ मैं और जोर देना चाहूँगा अपने श्रोताओं को कि पैसिव स्मोकिंग बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप किसी के साथ सिगरेट जो सेवन कर रहा है उसके साथ धूम्रपान कर रहा है उसके साथ अगर आप खड़े भी हैं तो वो आपको उतना ही नुकसान दे रहा है जितना एक स्मोकर को दे रहा है। और खाली यही नहीं है, खासकर पहाड़ों में जैसी हमारी माताएं और बहनें हैं जहाँ पे लकड़ियां जलाई जाती हैं या चूल्हे पे खाना पकाया जाता है, उन लोगों को भी ये बीमारी से, घातक बीमारी से ग्रसित हो जाती हैं। या एयर पोल्यूशन बढ़ रहा है, जैसे हम लोग जहाँ काम करते हैं, अब पहले हमारे पास खुले घर होते थे, हवा होती थी, अब सीलन हो गई है, क्लोज्ड एयर स्पेसेस हो गए हैं, वेंटिलेशन कम हो गई है, तो उसी प्रकार की जो एयर एक्सचेंज वो सेम चलती आ रही है, उसके कारण से भी ये बीमारी एक रूप ले सकती है।
आपने कहा कि ग्रामीण क्षेत्रों में ख़ास तौर से यदि हम उत्तराखंड की बात करें तो लकड़ी का ईंधन जलाकर धुआं है वो प्रभावित करता है, लेकिन इसके लिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण योजना चल रही है, प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना। तो उसके तहत यही उद्देश्य था कि जो महिलाएं इस तरह के रोगों से ग्रसित हो जाती हैं तो उनके लिए सहूलियत हो, और निश्चित तौर पर ये योजना इस दृष्टि में बहुत ही लाभकारी साबित हो रही है कि महिलाओं को ये धुएं से उनको निजात मिल रही है। हम लक्षणों की बात कर रहे थे, तो जो प्रारंभिक लक्षण है वो क्या दिखाई देंगे डॉक्टर चाचरा?
जी बिल्कुल। साधारण सी खांसी भी अगर आपको होती है और तीन हफ्ते या चार हफ्ते से ऊपर हो रही है तो उसको हल्के में नहीं लेना चाहिए। खासकर अगर आप बताते हैं कि आपकी हिस्ट्री में आप बीड़ी सिगरेट का सेवन करते हैं या किसी प्रकार का धुआं धूल मिट्टी का एक्सपोजर है, जैसे कि गन्ने के खेती होती है तो गन्ने भी जब क्रशर्स में क्रश किए जाते हैं या जो फार्मर्स होते हैं खेती बाड़ी में, उस समय धुआं धूल मिट्टी उठती है, इस प्रकार का एक्सपोजर अगर आपके पास है। दूसरा, अगर आप चलते हैं रोड पे और आपके सह उम्र वाले का सांस नहीं फूल रहा परंतु आपका फूल रहा है, तो एक ये साधारण से इनिशियल लक्षण है जिनको हल्के में नहीं लेना चाहिए। या हम लोग कहते हैं छाती में जकड़न सी हो गई, सीटी सी आवाज आनी हो गई या थकान महसूस हो गई चलने पर, तो ये कुछ साधारण लक्षण है जो धीरे धीरे ऐसा रूप ले लेते हैं कि तीन से आठ हफ्ते या मरीजों को छह महीने हो जाते हैं और फिर उसके बाद आते हैं कि हमारी सांस ज्यादा फूल रही है और हम साधारण काम भी नहीं कर पा रहे हैं या हम सौ मीटर की दूरी भी नहीं जा पा रहे। तो शुरुआती खांसी से लेकर जो कि तीन से आठ हफ्ते की है से लेकर ये छह महीने की जितने सारे के सारे लक्षण हैं इनको हल्के में नहीं लें और तुरंत हमारे पास आना चाहिए। खासकर सिगरेट स्मोकर्स में ऐसा देखा गया है कि सुबह सुबह उठ के झाग वाली बलगम आना, तो जैसा मैंने आपको भी बताया नहीं, परंतु सीओपीडी भी दो प्रकार की होती है, एक क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस होती है या एक एम्फाइजीमा वेरिएंट होता है। क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस में पेशेंट्स को बहुत ज्यादा बलगम आना, कोपियस स्प्यूटम जिसे हम कहते हैं, दिन में सौ सौ एम एल झाग जैसी बलगम वो निकालते रहते हैं छह महीने आठ महीने में। एम्फाइजीमा में ज्यादा फेफड़ों का फैलावट हो जाती है। तो ये दोनों चीजें हैं, ये इस प्रकार के लक्षण या देखने में अगर हमें मरीज के नाखून नीले दिख रहे हैं या ये लक्षण आ रहे हैं तो तुरंत आपको एक फेफड़ों के विशेषज्ञ से अवश्य मिलना चाहिए।
तो प्रारंभिक जांचें आप क्या करते हैं डॉक्टर चाचरा?
इसमें सबसे अच्छी बात यह है कि बहुत ज़्यादा जांच नहीं, हिस्ट्री बहुत इंपॉर्टेंट होती है। सबसे पहला सवाल हमारे मरीज से ये होता है कि क्या आप बीड़ी सिगरेट का सेवन करते हैं, क्या आपके आसपास इलाके में सीलन है, क्या धुआं धूल मिट्टी का काम करते हैं, वर्क प्लेस इंपॉर्टेंस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, सिलिकोसिस, सीमेंट वर्कर फैक्ट्री वाले या शुगर केन वाले। तो अगर ये हिस्ट्री पॉजिटिव है या पेशेंट स्मोक करते हैं या पैसिव स्मोक के एक्सपोज्ड हैं, तो हम लोग एक पेशेंट्स का साधारण सा एक फूक का जांच करते हैं, जिसको स्पायरोमेट्री या पीएफटी भी कहा जाता है, जिसकी रिपोर्ट दो मिनट में हाथों हाथ मिलती है। फूक की रिपोर्ट में अगर रुकावट आती है तो कुछ हम कुछ दवाइयां या स्प्रे देते हैं और पंद्रह मिनट बाद फिर से वो फूक की रिपोर्ट करते हैं। तो उसकी एक गाइडलाइन, कुछ मापदंड है जिसके अनुसार फिर हम लेबल करते हैं पेशेंट दमे का है या सीओपीडी का है। साथ साथ कभी कभी अगर हमें लगता है कि बॉर्डर लाइन केस है तो हम एक एक्सरे की भी मांग करते हैं। तो पहली बात तो जांचें कोई महंगी नहीं है, तुरंत होने वाली है और गाँव गाँव हर कोने में भी हो सकती है।
जी, दमा और सीओपीडी में क्या कुछ खास अंतर है?
ये बहुत ही अच्छा प्रश्न पूछा आपने। दमा और सीओपीडी में अंतर बहुत ज़्यादा तो नहीं है, बट एक ही साथ है। एस्थमा यानी कि दमा यूजुअली यंगर एज में मिलता है, हालांकि सीओपीडी 40 से 45 पर आजकल जैसा मैंने बताया युवा पीढ़ी में जो हुक्का का चलन है या ई सिगरेट्स का चलन है तो ये यंगर एज में मिल सकता है, परंतु लेटर एज में मिलता है। दोनों में जेनेटिक प्रीडिस्पोजिशन होता है, लेकिन एस्थमा में जो हम फूक की जांच करते हैं उसमें उसका रिस्पॉन्स यानी कि दवाई देने के बाद का रिस्पॉन्स एस्थमा में ज्यादा आता है। हालांकि सीओपीडी में या तो पार्शियल रिस्पॉन्स हम कहेंगे, जो मापदंड जो अमेरिकन या यूरोपियन गाइडलाइंस का हम कहते हैं 12 परसेंट या प्लस 200 एमएल का रिस्पॉन्स होना चाहिए, जो कि एस्थमा मिलता है, लेकिन सीओपीडी में या तो नहीं मिलेगा या थोड़ा मिलेगा। तीसरा सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट ये मैं श्रोताओं को भी बताना चाहूँगा कि हम लोग दमे के पेशेंट्स में कभी कभार स्टेरॉइड का भी इस्तेमाल करते हैं, जो कि सीओपीडी में बिल्कुल नहीं होता। तो इसलिए इन दोनों को डिफ्रेंशिएट करना बहुत ज़रूरी है। आजकल विश्व में एक और टर्म आई है एकॉस, यानी कि एस्थमा सीओपीडी ओवरलैप, तो दोनों ही इकट्ठे भी प्रदान कर सकते हैं। यानी कि यंग आयु में आपको पंद्रह बीस साल की आयु में दमा डायग्नोज हुआ, उसके बाद आपने कभी दवाई ली नहीं ली, फिर आपको स्मोकिंग का एक्सपोजर हुआ, तंबाकू का एक्सपोजर हुआ, धुआं धूल मिट्टी का एक्सपोजर हुआ, तो आपको सीओपीडी भी हो गया। तो कंबाइंड भी बीमारी प्रेजेंट कर सकती है।
अब इलाज की बात करते हैं डॉक्टर चाचरा।
मैं इलाज में अगर मैं बोलूंगा तो मैं सीधे दवाइयों पे ना जाके मैं रोकथाम पे ज्यादा जोर दूंगा। तो कुछ चीजें हैं जो चीजें हम रोक सकते हैं, जैसे हम धुआं धूल मिट्टी के लिए हम कुछ ना कुछ कर सकते हैं। कार पूलिंग हम लोगों ने शुरू की थी, वो तक कर सकते हैं, साधारण सी सोच है। आउटडोर पोल्यूशन रोकना बहुत जरूरी है। स्मोकिंग, खाली धूम्रपान रोकने से ही आपकी आधी बीमारी खत्म हो जाएगी। या जैसा मैंने बताया युवा पीढ़ी में ई सिगरेट का चलन या हुक्के का चलन, लोगों को लगता है, आपके माध्यम से ये फिर बताना चाहूंगा कि ई सिगरेट सेफ है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। हुक्का सेफ है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। तो स्मोकिंग एक्सपोजर, टोबैको एक्सपोजर, ये सब कम करेंगे तो ज्यादा बेहतर होगा। तो ये तो रही रोकथाम की बात। एक बार अगर डायग्नोस हो जाता है तो हम दवाइयों पे जरूर आते हैं। तो दवाइयों में भी खींचने वाले कैप्सूल या स्प्रे आते हैं या पंप आते हैं, अलग अलग वैरायटी होती है जो हम फूक की जांच के आधार पर देते हैं। तो हम उसमें कैटेगराइज करते हैं कि ये मरीज माइल्ड वैरायटी का है, मॉडरेट का है या सीवियर का है। उसी प्रकार से खींचने वाले कैप्सूल या दवाइयां देना चाहते हैं। और उसी में मैं जोर फिर से दूंगा कि इसमें स्टेरॉइड का इनिशियली कोई रोल नहीं होता है। खींचने वाला कैप्सूल, हमारे लोगों में एक मंशा होती है कि ये हमें कैप्सूल लिख दिया तो हम ये दवाई नहीं लेंगे, ये हमें नुकसान करेगी। परंतु मैं बताऊं कि जैसे आपको अगर शुगर है तो आप पेट में इंसुलिन भी लगाते हैं, आपको बीपी है आप गोली खाते हैं, आप और बीमारियों के लिए भी खाते हैं, तो वैसे ही दमा है तो ये दवाई सिर्फ फेफड़ों में जा रही है और अगर आप कोई खाने वाली दवाई लेंगे तो पूरे शरीर में, लिवर में मेटाबॉलिज्म होकर जाएगी तो शरीर को नुकसान देगी। तो खींचने वाले capsule is the initial mainstay of treatment जो शुरुआती है और आगे भी यही चलता है। परंतु अगर रोकथाम नहीं किया गया, ये कैटेगरी मॉडरेट या सिवियर में आई, तो जैसा कि मैंने शुरू में भी बताया श्रोताओं को कि ये पेशेंट्स ऑक्सीजन के भी अधीन हो जाते हैं, तो घरों में लोगों को ऑक्सीजन भी देनी पड़ती है जो कि 18 से 24 घंटे तक लगानी पड़ जाती है।
क्या इसमें सर्जरी की भी आवश्यकता पड़ सकती है?
सर्जरी भी एक रास्ता है, शुरुआती रास्ता है। जो सीओपीडी में ऊपर वाले फेफड़े वाले हिस्से अगर इन्वॉल्व हो तो इसमें हम लोग कुछ फेफड़ों के हिस्से काट के लंग वॉल्यूम रिडक्शन सर्जरी जिसे हम कहते हैं। आजकल एक और नई सर्जरी भी आई है जिसको हम थर्मल वेपर एब्लेशन कहते हैं, यानी कि हम दूरबीन द्वारा उस फेफड़े के हिस्से में जाके कुछ गर्म सी हवा छोड़ देते हैं जिससे फेफड़ा सिकुड़ जाता है, या हम वॉल लगा देते हैं, क्योंकि हमारे जो फेफड़े हैं वो फैल चुके हैं, तो उसमें हम लोग या तो वॉल लगा देंगे तो एक तरफ हवा बाहर जा सकती है और एक तरफ अंदर, तो वो एक रास्ता है, या उनको थर्मल वेपर एब्लेशन से जलाने का रास्ता है, या ऑपरेशन भी एक रास्ता है।
हमने अभी महामारी झेली जिसे हमने कोविड कहा, ये कोविड का क्या प्रभाव सीओपीडी के पेशेंट्स पर ज़्यादा देखा गया?
बिल्कुल पड़ा, और ये बहुत ही अच्छा सवाल है क्योंकि खाली कोविड ही नहीं, कुछ कुछ पेशेंट्स हमारे पहाड़ों में खासकर जिनको टीबी भी हुआ, तो टीबी होने के बाद फेफड़ों के कुछ हिस्से सिकुड़ गए, वैसे ही कोविड से भी कुछ हिस्से सिकुड़ गए, तो उन पेशेंट्स में जो सीओपीडी या उसके बाद भी हम लोग सिगरेट पीते रहे तो फेफड़ों में और तकलीफ आई, तो सिकुड़न भी साथ साथ और फेफड़े फैल भी गए। तो जो गैस का एक्सचेंज होता है, जो अच्छी गैस है जो हम लोग सांस अंदर लेते हैं ऑक्सीजन, और गंदी गैस कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकाल पाते हैं, वो नहीं हो पाता। तो ये जब प्रॉब्लम आती है तो और घातक हो जाती है, दोनों के दोनों एक जानलेवा बीमारी पे आ जाते हैं और अंत में फिर जैसा मैंने बताया कि ऑक्सीजन के अधीन हो जाते हैं।
क्या आनुवांशिकता भी इसका एक कारण हो सकता है?
बिल्कुल, काफ़ी मरीजों में देखा गया है कि एक जेनेटिक प्रीडिस्पोजिशन होता है, परंतु हिंदुस्तान में इतना नहीं है। अल्फा वन एंटीट्रिप्सिन एक एंजाइम है, दो वेरिएंट्स होते हैं इसमें, पिज और पिम जो हम लोग हमारी भाषा में कहते हैं, बट पिज वेरिएंट बहुत ही इंपॉर्टेंट है और इसमें अल्फा वन एंटीट्रिप्सिन डेफिशिएंसी वाले पेशेंट्स में बहुत ही घातक सिद्ध होता है और ऐसे मरीज फिर तीस या चालीस वर्ष की आयु से आगे नहीं जा पाते हैं। बल्कि अब तो हम सब क्लासीफाई भी करने चल दिए हैं, जिसमें हम टैक्सोनमी जिसे हम कहते हैं, जो आगे आने वाले समय में कि ये स्मोकिंग से हुआ या जेनेटिक से हुआ या जैसा कि आपने बताया टीबी के बाद हुआ या किसी और बीमारी के बाद हुआ।
डॉक्टर चाचरा, हमारे श्रोता ये भी जानना चाहेंगे कि जैसे आपने कहा कि कुछ खास उद्योग हैं जहाँ पर काम करने वाले जो लोग हैं उनमें ये ज़्यादा देखा जाता है या वो रिस्क में ज़्यादा हैं, तो अब तो एयर क्वालिटी इंडेक्स जो है बहुत शहरों में लगातार ख़राब होता जा रहा है। हम यदि देहरादून की भी बात करें तो कुछ इलाकों में बहुत ज़्यादा प्रदूषण है, वो शहरी इलाके हैं और वो मार्केट प्लेसेस हैं जहाँ पे वाहन बहुत ज़्यादा होते हैं। इसी तरह से हम दिल्ली की बात कर ही रहे हैं, एनसीआर की बात कर रहे हैं, तो क्या खास शहरों में रहने से भी ये बीमारी हो सकती है?
अर्बन शहरों में ये तकलीफ बहुत ज़्यादा ही है। दूसरा, इसका एक साधारण सा रास्ता जैसा मैंने बताया, कारपूलिंग सा सिस्टम जो कि हमने शुरू किया था शुरू में, हम लोग भाई अगर पांच घरों से अगर लोगों ने किसी जगह ट्रैवल करना, ऑफिस ट्रैवल करना है तो पब्लिक ट्रांसपोर्ट यूज़ कर सकते हैं या कार पूल कर सकते हैं, या बच्चों ने स्कूल जाना है तो उस माध्यम से कर सकते हैं। दूसरा, जितना एडवांसमेंट्स आई हैं, टेक्नोलॉजी ने किया है, तो हम सबके हाथ में एक अब आजकल स्मार्ट बैंड से आ गए हैं जिसमें आप एक ए क्यू आई या एयर क्वालिटी इंडेक्स देख सकते हैं। तो जहां हमें लगता है कि जब ए क्यू आई दो सौ ढाई सौ से ऊपर है तो उस समय बेहतर रहेगा कि आधा एक घंटा आप घर में रहें या कोई जरूरी काम हो तो ही बाहर जाएं। ये नहीं है कि हर थोड़ी देर में आप पांच से बीस मिनट के लिए फिर आप बाहर जाएं फिर आएं, तो उससे भी आपको जो एक्सपोजर है धुआं धूल मिट्टी का वो कम पड़ेगा। नहीं तो जिस प्रकार से दिल्ली इस समय गैस चैम्बर है, कोई बड़ी दूरी नहीं कि उत्तराखंड भी इसी स्थिति में लैंड अप करने वाला।
तो क्या कुछ खास मौसम है, जैसे ये मौसम चल रहा है, इसमें ये रोग की जो भयावहता है इसका प्रकोप ज़्यादा होता है?
मैं श्रोताओं को ये भी बताना चाहूँगा कि ऐसा ज़रूर देखा गया फेफड़ों में, क्योंकि श्वास की नली में हवा, हम हज़ारों लीटर हवा अंदर रोज़ लेते हैं, तो होता क्या है कि जैसे जैसे मौसम बदलता है, हालांकि शरीर में एक थर्मोस्टेट सिस्टम सा बना हुआ है, जब नाक से सांस की नली में हवा जाती है तो गर्म होती जाती है, परंतु खासकर जब चेंज ऑफ क्लाइमेट है या धुआं धूल मिट्टी है या जैसे अभी दिवाली गई तो इस समय धुआं धूल मिट्टी काफी ज्यादा होती है, तो थोड़ा उस समय अवॉइड करें। खासकर बुजुर्गों के लिए ये मेरा कहना है कि आप अपना सिर जरूर ढक के रखें, जुराबे पहने, हाथों में ग्लव्स जरूर पहने और छाती ढक के रखें। तो जब भी मौसम बदल रहा है, जितने भी सीनियर सिटीजन्स हैं उनको सर्दी के कपड़े सबसे पहले आने चाहिए और सबसे लास्ट में उतरने चाहिए। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट उद्देश्य है।
जी, तो अंत में क्या संदेश है आज के खास दिन पर?
इस खास दिन पर तीन ही संदेश हैं। रोकथाम हो सकती है सीओपीडी की अगर आप स्मोकिंग अवॉइड करें, धुआं धूल मिट्टी से बचें। पहली बात तो ये परेशानी पहुंचे ही ना, अगर वहां पहुंच गई है तो इसके लिए दवाइयां बहुत हैं, बहुत ऑप्शन है, जिसमें से स्टेरॉइड ऑप्शन नहीं है, परंतु खींचने वाले कैप्सूल सही माध्यम है। ऐसा ना हो कि बीमारी इतनी आगे निकल जाए कि आपके ऑक्सीजन के अधीन होना पड़ जाए। इस वक्त विश्व भर में COPD third leading cause of death है और इंडिया में second leading cause of death है। हम उस नंबर को आगे नहीं पहुंचाना चाहते। और आखिर में इसकी भी वैक्सीन आती है, ये नहीं है कि सीओपीडी की वैक्सीन आती है बट निमोनिया की वैक्सीन आते हैं। हम सब ने कोविड की वैक्सीन तो लगा ली, परंतु निमोनिया की हर पांच वर्ष में एक वैक्सीन लगती है और स्वाइन फ्लू की हर साल अक्टूबर में जरूर लगती है। तो वैक्सीन अवश्य लगाएं, धुआं धूल मिट्टी से बचें, धूम्रपान ना करें और अगर आपको सीओपीडी है तो अपने डॉक्टर को अवश्य मिलें।
तो डॉक्टर वैभव चाचरा, आज आप इस कार्यक्रम में आए और विश्व सीओपीडी दिवस पर बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी आपने हमारे श्रोताओं को दी। आपका बहुत बहुत आभार, धन्यवाद।
धन्यवाद।